नमस्कार साथियों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल speed network पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा कि EPS 95 पेंशनरों को अब किन किन को सीधी अकाउंट में पेंशन आने वाली है। अगर आपके भी पेंशन अकाउंट में नहीं आती है इस महीने से तो आपको क्या स्कीम करने वाला है, ये आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं पूरी जानकारी बताऊंगा। ये वीडियो आपके लिए बहुत इंटरेस्टिंग और बहुत यूजफुल है, इसलिए इस वीडियो को आप शुरू से लेकर के एंड तक ज़रूर देखें। और आपको कितने रुपए पेंशन मिलने वाली है ये भी आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं बताने की कोशिश करूंगा। दोस्तों, एक बार आप वीडियो को लाइक करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। आगे बढ़ने से पहले मैं यही रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, क्योंकि जितना हमारा गठन होगा, जितना हम एकत्रित होंगे, जितना हम संगठन करेंगे, हम हमारा एक अलग ही एक संगठन वैसे तो चल रहा है हमारा अलग, लेकिन एक जगह एकत्रित होकर के हम एक किसी भी बात की, अगर किसी भी चीज़ की, अगर किसी भी एक मुद्दे की हम आवाज़ रखते हैं तो हमारे लिए वो बहुत बेहतर होता है। इसलिए मैं आपको बताना चाहूँगा कि EPS 95 पेंशनरों के लिए मैं हमेशा सही और सटीक जानकारी देता रहता हूँ, इसलिए आप ज़रूर जुड़े हमसे और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। पर डे हर दिन हमारे 100 से 150 लोग जुड़ते हैं लाइव में और सब्सक्राइब करते हैं, तो आप सोच सकते हैं 150 लोग पर डे जुड़ते हैं, तो 10 दिन के 15,000 लोग हमसे जुड़ते हैं, 1500 लोग हमसे, सॉरी 1500 लोग हमसे जुड़ते हैं हर 10 दिन पर। तो हर महीने के आप जोड़ सकते हैं कितने होते हैं कितने नहीं, 4500 प्लस लोग हमसे जुड़ जाते हैं हर मंथ। तो आपसे ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वो लोग ये सोच कर जुड़ते हैं कि यहाँ पर हमको सही जानकारी मिलती है, फेस टू फेस मिलती है और अच्छी जानकारी और सही तरीके से समझाया जाता है। चलिए बिना टाइम बर्बाद किए हम वीडियो को कंटिन्यू करते हैं, ज़्यादा कुछ टाइम नहीं बर्बाद करेंगे आपका, शॉर्ट बस 3 मिनट का ही वीडियो बनाते हैं हम हमेशा। दोस्तों, EPS 95 पेंशनरों के लिए ये कमेंट आ रहे हैं बहुत ज़्यादा कि अब हमें पेंशन कब से मिलेगी, अब हमें पेंशन है वो कितने रुपए मिलेगी और कब से मिलेगी। सबसे ज़्यादा कमेंट यही आ रहा है कि अब हमें कितने रुपए और कब से पेंशन है जो मिलने वाली है। चलिए वो अच्छी बात है, बहुत सारे कमेंट आ रहे हैं, आने भी चाहिए। इसमें ऐसा है कि EPS 95 पेंशनरों को पेंशन घोषणा हो चुकी है, EPFO और सरकार की जो हरी झंडी है वो दिखा दी गई है। 14 जून तकरीबन पेंशन की ये घोषणा पूर्ण रूप से हो जाएगी, क्योंकि आंदोलन चल रहे हैं, धरना प्रदर्शन चल रहे हैं और अभी ये जो पेंशन बढ़ोतरी को लेकर के ये ट्रेंड चल रहा है, खबरें भी चल रही है, इनको इस अगस्त महीने से पूरी पेंशन है जो मिलना शुरू हो जाएगी। अब काफ़ी लोग ये कमेंट करते हैं कि सर हमको मिलेगी या फिर नहीं मिलेगी, हमने इतना योगदान दिया है, हमने इतनी नौकरी की है, हमने ये किया है, हमने ये किया है, हमें ये पेंशन है जो मिलने वाली है या फिर नहीं मिलने वाली है। तो उन सभी को मैं कहना चाहूँगा कि आप सभी को टेंशन करने की कोई ज़रूरत नहीं है। 2-3 साल है, एक 2008 है, 2014 है, 15 है, ये 2-3 वर्ष है, इन इनके थोड़ी बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, ये प्रॉब्लम क्या है क्या नहीं, नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं बता दूंगा आपको। और जिसके प्रॉब्लम है वो खुद आप सभी को पता है क्या प्रॉब्लम है क्या नहीं, क्योंकि उस समय एक्ट लागू नहीं था, ऐसी कुछ प्रॉब्लम चल रही थी। तो आपको बता दूं कि ये सब पेंशन आने के बाद में पता चलेगा किस किस के अकाउंट में नहीं आई पेंशन, किस किस के अकाउंट में आई। बाकी आप किसी अन्य लोगों के कहने पर कुछ भी मत करना, अपनी डिटेल मत देना किसी को भी, क्योंकि आज का टाइम है जो बहुत ख़राब है। कोई भी आपका Aadhaar card, PAN card number मांगे तो आप बिल्कुल भी मत देना किसी को भी। नंबर वगैरह कुछ भी मांगे तो भी नहीं देना, ईएमआई नंबर वगैरह जो भी आपके मांगे कि बोले कि आपकी पेंशन इस दिन से आपके आने वाली है खाते में, तो वो वगैरह कुछ भी नहीं देना आपको। आपके जिससे ही पेंशन खाते में आएगी तो आएगी, नहीं आएगी तो फिर आपको कार्यालय जा कर के आपको सारी प्रोसेस करवानी है। और आशा यही है कि इस अगस्त महीने से आपके पूर्ण पेंशन आना शुरू हो जाएगी। मैं हमेशा सही और सटीक जानकारी और वही जानकारी आप तक पहुंचाता हूं जो जानकारी सही होती है। तो मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद।